बच्चों इदर देखो, focus ओए, सब लोग इदर एक bum था एक kilogram का एक bum था एक kilogram का initially क्या था? rest initially क्या था? कितने हिस्से में टूटा? 3 और उसका question में ratio दिया M1 is 2, M2 is 2, M3 कितना? 1 is 2, 1 is 2 तो इसका मतलब यह हुआ अगर यह 1 kg का है 1000 gram का है तो यह कितने gram का? 200 gram का है यह कितने gram का? 200 और यह कितना? 600 यह कैसे पता चला? Proportional से किसे पता चला? Proportional से बोला क्या कि यह 3 हिस्से में टूटा और सर्थ यह है कि 2 हिस्सा mutually perpendicular है 2 हिस्सा क्या है mutually? और कौन? हलका वाला कौन सा? हलका हलका कौन सा है बच्चो? एक M1 है और एक क्या है? M2 है अगर यह mutually perpendicular भागेंगे तो कैसे भागेंगे? ऐसे बोलो भागे V1 इधर भागा V2 किदर भागा? इधर भागा बोलो ठीक? भागा mutual perpendicular दिख रहे है ना यह यह mutually perpendicular है और तीसरा जो heavier है sorry तीसरा जो heavier है बोलो ठीक? इसकी velocity हमको नहीं पता हम माल लेते हैं V3 हमें कौन पता इधर जा रहा है इधर जा रहा है? बोलो clear है की नहीं? सबको clear? ठीक अब अच्चो देखो दिखान से अगर यह mutual perpendicular है तो 45 और 45 बनेगा की नहीं बनेगा? अब देखो जिधर velocity उधर momentum जिधर velocity उधर क्या? momentum तो P1 का इधर क्या बनेगा? P1 का कॉस पैतालिस और P1 का इधर क्या बनेगा? साइन पैतालिस P1 का इधर क्या बनेगा? बोलो सही P2 का इधर क्या बनेगा बच्चो? कॉस पैतालिस पीटू के इधर क्या बनेगा अब पीटू के जब इधर करोगे तो पीटू के क्या बनेगा साइन पैतालिस बोलो ठीक कोई दिक्कत परशानी अब देखो हम in the x direction सांती सुनियेगा in the x direction momentum conserve कर देते हैं किस direction में x direction में हम momentum conserve मतलब x direction का जो भी momentum होगा initial और final क्या होगा बराबर होगा बोलो सही initial और final क्या होगा तो देखो initial momentum is equal to क्या होगा final initially क्या है बच्छों रेस पे अब final momentums बताइए क्या है अब देखो इसका momentum कितना होगा m3 v3 बोलो होगा ठीक प्लस इसका momentum कितना है in the x direction कितना है P1 कॉस 45 कितना है P1 कॉस इसका मुमिट्टम इन दा एक्स डिरेक्शन कितना है P2 कॉस 45 किसी कोई दिक्कत पर सानी अब है क्या बोलो अब है नहीं अब चल M3 कितना है बच्छा 600 velocity कितनी V3 अब देखो P1 P1 अगर ध्यान से देखो इसका मास कितना है M1, M1 कितना है 200 इसकी velocity कितनी है बुक में दिया था 30, कितना दिया था 30, इसकी velocity कितनी 30 और कॉस 45 कितना हृता 1 by root 2 ठिक, यह कितनी velocity से चल दा है 30 meter per second से अब चलते है P2 का नंबर आता है, M2 का मास कितना है 200 और उसकी वेलास्टी कितनी है 30 और कास 45 कितना था 1 बाई रूट 2 अब देख रहा है एक काम करो इसको इधर लिख लो तो माइनस 600 इंटू V3 होगा अब देखो 230 रूट 2 230 रूट 2 सेम सेम है जुर जाएगा तो क्या होगा 2 इंटू 200 इंटू 30 इंटू 1 बाई रूट 2 बोलो सही हो गया 0000 बोलो हो गया देख तीन से 6 कटेगा तो 2 आएगा 2 से 2 कटेगा तो 1 आएगा बोलो सही, तो यहां बच्छा सिर्फ V3, यहां बच्छा क्या है, V3, और यहां क्या बच्छा, 2 by root 2, कितना बच्छा, 2 by, 20 बच्छा है, 20 by root 2, अब क्या करें, root 2, root 2, multiply, divide कर दें, root 2, root 2, 2 से 20 कटा कितना हैगा, 10 root 2, और minus को उधर भेज दें, तो V3 is equal to आया, minus 10 root 2, यह हमारा answer, answer plus की minus, इसका मतलब यह वाला body कि इधर भाग रहा है, इधर, clear हो गया, चल भई, जैहन, चलो भई, आज के लिए,